बाबा विश्वनाथ के नगरी बनारस से आप सभी का स्वागत है आपके अपने favourite channel study with team Banaras में। आज हम डिस्कस करने वाले हैं जो 31 जनवरी 2021 को एग्ज़ाम हुआ था CTET का, उसमें जो english pedagogy के 15 जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उनको हम विस्तार से डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। जो अभी आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होने वाला है उसके पहले आप इस, इस वीडियो को ज़रूर देख के जाइएगा क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस रिपीट होने के चांसेस होते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट क्वेश्चन से। तीस नंबर की इंग्लिश आती है CTET में, जिसमें से फिफ्टीन नंबर का रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होता है, पैराग्राफ वाला क्वेश्चन, और जो बाकी के बचे पंद्रह नंबर के क्वेश्चंस होते हैं वो होते हैं english pedagogy के, तो वही हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वन हंड्रेड एंड सिक्स जो कि हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो कह रहा है कि a language teacher firstly ask students to introduce themselves to each other in class, then she asks them to introduce their friends to each other. This activity will help them to increase what? तो इस क्वेश्चन को कहने का पर्पस है कि ये कह रहा है क्वेश्चन कि एक भाषा की अध्यापक या अध्यापिका हैं, सबसे पहले वो क्लास में किसी क्लास में जाती हैं तो अपने आप का जो इंट्रोडक्शन होता है वो बच्चों को देती हैं कि मैं, मेरा नाम ये है, मैं ये सब्जेक्ट आपको पढ़ाऊँगी, इतने बजे पढ़ाऊँगी, वॉट एवर, ठीक है। उसके बाद वो कहती हैं कि सेम प्रोसेस, जैसे मैंने आपको अप, आप सभी के सामने खुद को इंट्रोड्यूस किया, आप भी वैसे ही अपना अपना इंट्रोडक्शन अपने फ्रेंड्स को दीजिए, ठीक है। तो ये एक्टिविटी मैडम करवा रही हैं क्लास में बच्चों के साथ में, तो वो क्या इंक्रीज़ करने के लिए कोशिश कर रही हैं, ठीक है, क्या वो बढ़ाने की कोशिश कर रही हैं बच्चों में। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A, B I C S, ठीक है। अब B I C S correct हो जाएगा, लेकिन आपको ये भी तो पता होना चाहिए कि बी आई सी एस कैसे करेक्ट है। तो चलिए पहले इसके इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं, इसका फुल फॉर्म देखते हैं। बी आई सी एस का फुल फॉर्म होता है basic interpersonal communicative skills, basic interpersonal communicative skills. B I C S देखिए वो लैंग्वेज होती है जिसको कि हम डेली आम भाषा, मतलब डेली हम फॉर्मली यूज़ करते हैं आपस में बातचीत करने टाइम या कोई भी, ठीक है, जैसे वो पढ़ाई वाली एकेडमिक लैंग्वेज नहीं होती है, तो इसी को कहते हैं बी आई सी एस। जैसे आप किसी को अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं तो वो भी बी आई सी एस के अकॉर्डिंग आएगा। और देखिए नेक्स्ट ऑप्शन है सी ए एल पी, ठीक है। अब इसके बारे में भी देखना ज़रूरी है। सी ए एल पी का फुल फॉर्म होता है कॉग्निटिव एकेडमिक लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी। क्या होता है? Cognitive academic language proficiency, okay. और ये दोनों को ही प्रपोज किया गया था बाय, मतलब दिया गया था by J, by Jim Cummins, okay. ये चीज़ आपको इतनी इन्फॉर्मेशन ध्यान में रखनी है। अब एक बार इसके बीच में डिफरेंस मैं बताती हूँ, जैसे बी आई सी एस क्या होता है और सी ए एल पी क्या होता है।
जैसे देखिए सपोज़ आप अगर कोई ऐसे राइटिंग कर रहे हैं, ठीक है, और या तो फिर अगर किसी जो पेपर वगैरह एग्ज़ाम पेपर है उसको उसमें राइटिंग कर रहे हैं, लिख रहे हैं या रीड कर रहे हैं, या फिर जो आपके टेक्स्ट बुक्स हैं या आपका जो अभ्यास प्रश्न के क्वेश्चन सॉल्व करके लिख पढ़ रहे हैं, तो वो सारी चीज़ें सी ए एल पी में आएंगी। क्योंकि इसमें देखिए सी से कॉग्निटिव आपका जो फुल फॉर्म है सी एल पी का वही स्टैंड कर रहा है सी से कॉग्निटिव, ठीक है। तो मतलब दिमाग वाली चीज़ें जिसमें करनी होंगी तो वो सी ए एल पी में आएंगी। और बिक्स वाले में क्या आएंगी, बी आई सी एस में जो बेसिक इंटरपर्सनल, जो आपस में बातचीत कम्युनिकेशन जो होता है वो सारी चीज़ें जो डेली लाइफ में करते हैं लोग वो बिक्स में आएंगी। तो मैडम अपना इंट्रोडक्शन दे रही हैं और बच्चे भी अपना इंट्रोडक्शन दे रहे हैं एक दूसरे को, तो वो बी आई सी एस में आएगा, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि literature, literature should be included in language classroom because. अब देखिए जो साहित्य होता है, लिटरेचर होता है, चाहे हिंदी, संस्कृत या फिर इंग्लिश, किसी भी लैंग्वेज का जो साहित्य होता है उसको क्लास में इंक्लूड किया जाना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने से क्या होता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन कह रहा है it helps learners to be budding writers, ठीक है। दूसरा कह रहा है it gives exposure to different grammatical forms and structures. तीसरा कह रहा है it develops moral values among the learners. चौथा कह रहा है कि it exposes them to different genre, culture and social issues. तो यही आपका ऑप्शन नंबर डी जो है ना, ऑप्शन नंबर फोर यही करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि बाकी के जो तीन ऑप्शन हैं वो भी सही हैं, लेकिन इसमें सारा ओवर होलिस्टिक मैनर में दे दिया गया है, जिसे पूरी जानकारी दे दी गई है। मतलब कि जो बच्चे होते हैं अगर उनको लिटरेचर पढ़ाए जाएंगे तो उनको टाइप्स ऑफ जॉनर्स, जैसे कि उनको स्टोरी का ज्ञान होगा, ड्रामा क्या होता है उसका ज्ञान होगा, और प्लस जो नॉवेल होते हैं, उपन्यास वगैरह, वो सब का ज्ञान होगा। फिर उसके बाद उनको कल्चर का पता लगेगा, क्योंकि बहुत सारी स्टोरीज़ या लिटरेचर ऐसे होते हैं तो उनमें पता रहता है कि मतलब कौन सा कल्चर हुआ करता था या कैसे भी जो हमारी संस्कृति होती है उसके बारे में नॉलेज इन्फॉर्मेशन मिलती है। और जो सोशल इश्यूज़ आजकल चल रहे हैं, जितने भी सामाजिक जो भी प्रथाएँ या कुप्रथाएँ जो भी हैं, वो सारी चीज़ों से वो अवेयर हो हो जाएंगे, ठीक है। तो इसीलिए लिटरेचर को इंक्लूड करना चाहिए इन लैंग्वेज क्लासरूम, ठीक है। इतनी इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a teacher makes her learners respond to her actions and speech only by bodily movements, what is this known as. ठीक है, अगर देखिए इसका कहने का मतलब है कि अगर कोई टीचर है, अगर किसी बच्चे को कोई चीज़ समझा रही है तो अपनी बॉडी मूवमेंट के साथ समझा रही है, जैसे अपने हाव भाव, एक्सप्रेशंस वगैरह सब दिखा के बता रही है, जैसे उस बच्चे को इमेजिन करवा रही है कि बेटा देखो मैं ये आपको बता रही हूँ तो आप उस दुनिया में बिल्कुल घुस जाओ, आप उसको इमेजिन करो कि हाँ ये चीज़ हो रही है। और जो बच्चा है ना, जब जैसे कोई टीचर है बस चुपचाप पढ़ रहा है बता रहा है, चुपचाप पढ़ रहा है बता रहा है, तो ऐसे नहीं समझते बच्चे। बच्चों को उनके ही रंग में रंग के उनके साथ अपने हाव भाव, एक्सप्रेशन, जेस्चर्स वगैरह दिखाकर ऐसे एक्सप्रेशंस दिखाकर बच्चों को समझाया जाता है, जिसको कि क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है टोटल फिजिकल रिस्पॉन्स। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा कि वो टीचर अगर बॉडीली मूवमेंट करके बच्चों को समझा रही है, कोई चीज़ बता रही है, तो वो किसके अंडर में आएगी, तो इसको कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में T P R, okay, total physical response. तो यही आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं हम। In a language class students are memorizing the dialogues through drill and practice and the teacher is correcting their pronunciation mistakes immediately. They are practicing the dialogues in chorus. The teacher is following the. देखिए, एक लैंग्वेज का क्लास हो रहा है, ठीक है, मतलब भाषा, कोई भी भाषा जैसे हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत की कोई भी क्लास हो रही है, और वहाँ पे जो स्टूडेंट्स हैं वो खाली रट रहे हैं, मेमोराइज़ कर रहे हैं जो भी डायलॉग्स हैं उसको प्रैक्टिस के थ्रू या फिर अभ्यास या ड्रिल के थ्रू उसको रट रहे हैं, ठीक है। और जो टीचर है बस उनकी जो प्रोनाउंसिएशन है, जो उनका उच्चारण करने का तरीका है बच्चों का, उसको करेक्ट कर रही है तुरंत के तुरंत, इमीडिएटली यहाँ पे लिखा है ना, उसको तुरंत करेक्ट कर रही है। They are practicing the dialogues in chorus. Chorus मतलब होता है एक स्वर में। जैसे आपने प्राइमरी स्कूल में देखा होगा ना, बच्चे पहाड़ा पढ़ते हैं, दो एक कम दो, दो दूनी चार, या ए बी सी डी कुछ भी पढ़ते हैं तो सब साथ में एकदम चिल्ला के पढ़ते हैं चोरस में, तो वही चीज़ हो रहा है, ठीक है। तो बच्चे ऐसे बोल बोल के ज़ोर से प्रैक्टिस कर रहे हैं। The teacher is following the, तो यहाँ पे टीचर क्या करवाने की कोशिश कर रही है, मतलब कौन सा मेथड यूज़ करवा रही है। तो देखिए इसमें कौन सा भाषा, इसमें कौन सा मेथड यूज़ होगा, तो इसमें होगा ऑडियो बाइलिंगुअल मेथड, ठीक है, audio lingual method, sorry audio lingual method का यूज़ हो रहा है, क्योंकि बच्चे ज़ोर ज़ोर से चिल्ला के पढ़ रहे हैं और एक ही साथ सारे बच्चे इस चीज़ को ड्रिल या प्रैक्टिस के थ्रू उसको मेमोराइज़ कर रहे हैं, ठीक है। अब जैसे किसी को बचपन में पहाड़ा याद नहीं होता था, कैसे याद रहे, मतलब कि समझ में नहीं आता कि दो गुणे दो कैसे हो रहा है चार ना, उसको बस रट जाता था, क्योंकि ऐसे ही यही काम होता था। ऑडियो लिंगुअल मेथड के थ्रू हम लोगों को पहाड़ा याद करवाया गया था बचपन में, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि the oral errors of the students can be best corrected if the teacher. देखिए अगर ओरल एरर्स होते हैं, ओरल मतलब कि जो मौखिक, मतलब बोलने के टाइम या प्रोनाउंसिएशन के टाइम पे जो एरर्स होते हैं, मतलब जो गलतियां होती हैं स्टूडेंट से, तो उनको कैसे करेक्ट कर सकता है अगर कोई टीचर करेक्ट करना चाहता है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन कह रहा है कि corrects an error directly after the student has made the error. तुरंत के तुरंत ही किसी स्टूडेंट ने अगर कोई एरर किया है तो उसको तुरंत टीचर के द्वारा उसको करेक्ट कर देना चाहिए डायरेक्टली, मतलब कि उसको मौका भी ना मिले कि ठीक है तुम अपने आप से सोचो कि इसमें तुमने क्या गलती की है। तो ऐसा तो ये गलत बात है, क्योंकि बच्चों को सीखने का मौका देना चाहिए, जब तभी वो किसी भी चीज़ को सीख पाएंगे, ठीक है।
नेक्स्ट कह रहा है कि points out the error in general and lets the student try to correct himself first. तो देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है ना वही करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि देखिए अगर कोई बच्चा कुछ भी एक पैराग्राफ पढ़ रहा है, ठीक है, उसके बाद मैडम को सोचना चाहिए या सर को, जो भी टीचर हैं, तो उनको सोचना चाहिए कि जो भी बच्चा अगर पढ़ रहा है पहले एक पूरा पैराग्राफ कंप्लीट कर ले, उसके बाद उसको पॉइंट आउट करे कि बेटा देखो यहाँ पे आपके इस पैराग्राफ में इस लाइन में आपने गलत पढ़ा था, तब जाके उस बच्चे को समझ में आएगा, ठीक है। और दूसरी तरीका ये हो सकता है कि आपको जो पॉइंट आउट कर दिया कि देखो बेटा यहाँ पे गलत है, उसके बाद उसको बोले कि आप खुद से इसको सही करो। यहाँ पे देखिए points out the error in general and lets the student try to correct himself first। यही चीज़ कही गई है कि आपने जब मैंने आपको एरर्स बता दी, जब टीचर स्टूडेंट को एरर्स बता देता है, पॉइंट आउट कर देता है, तो उसके बाद बच्चे से बोले कि आप ठीक है एरर्स मैंने बता दिए, अब आप इसका सही जो चीज़ होगा, इसका सही प्रोनाउंसिएशन या उच्चारण क्या होगा आप मुझे खुद बताएं। तो इस तरीके से बच्चे ज़्यादा सीखेंगे, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि as a pair activity the teacher gives her learners almost the same pictures and asks them to find the difference between the two students. Ask each other questions to discover how the two pictures are different. This can be a, ठीक है। देखिए एक एक पेयर ऑफ एक्टिविटी मिलती है, मतलब कि दो एक्टिविटी मिलती है, टीचर अपने बच्चों को देती हैं, ऑलमोस्ट सेम पिक्चर्स देती हैं, ठीक है, बच्चों को, एंड उनको पूछती हैं कि इसमें इन दोनों पिक्चर्स में डिफरेंस बताओ, मतलब थोड़ा बहुत ही अलग रहता है तो वही ऑलमोस्ट सेम रहता है, बस थोड़ी बहुत जो डिफरेंस होती है उसको बच्चों को बताने के लिए, फाइंड आउट करने के लिए टू स्टूडेंट्स को देती हैं, और उनमें से दो स्टूडेंट्स में से प्रत्येक को पूछती हैं कि इसमें डिस्कवर करो, इसमें खोजो कि कैसे ये दोनों पिक्चर्स थोड़े थोड़े जो डिफरेंसेस है, कहाँ कहाँ डिफरेंसेस है ना। तो ये सारी चीज़ अगर मैडम करवा रही हैं क्लास में या टीचर कोई भी करवा रहा है, तो ये कौन सी एक्टिविटी आएगी, तो ये आएगी आपकी स्पीकिंग एक्टिविटी, ठीक है। स्पीकिंग एक्टिविटी के थ्रू, मतलब कि मैडम सोच रही हैं कि जो भाषा के चार कौशल होते हैं, फोर स्किल्स ऑफ लैंग्वेज, तो वो होते हैं कौन कौन से, L S R N W. तो वो कौन सी स्किल को वो प्रमोट कर रही हैं, तो स्पीकिंग स्किल को या स्पीकिंग एक्टिविटी करवा रही हैं, ठीक है। बच्चा बोलेगा ना कि हाँ देखो मैडम यहाँ पे ये डिफरेंस है, इसमें ये डिफरेंस है, तो उस तरीके से उसकी जो स्पीकिंग स्किल है वो इम्प्रूव होगी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। A student of class fourth is having some problem in writing, she may have. एक स्टूडेंट है क्लास फोर्थ की, तो उसको कुछ लिखने में प्रॉब्लम है, ठीक है, इन राइटिंग, तो वो कौन सी इसकी डिफिशियंसी है या कौन सी कमी है, इसको क्या टर्म दिया गया है, तो इसको बोलते हैं हम डिस डिसग्राफिया बोलते हैं, ठीक है, डिसग्राफिया कहते हैं इसको। और अगर बात करें डिसफेजिया की, अगर कोई लैंग्वेज से संबंधित, भाषा संबंधी अगर कोई विकार होता है या डेफिशिएंसी होती है तो उसको कहते हैं हम डिसफेजिया। और डिसकैलकुलिया किसमें कहते हैं, अगर कैलकुलेशंस वगैरह, मैथमेटिकल कैलकुलेशंस में अगर प्रॉब्लम होती है तो वो डिसकैलकुलिया कहलाता है। और डिसलेक्सिया क्या होता है, अगर रीडिंग में, मतलब पढ़ने में अगर कोई पठन विकार आ जाता है, रीडिंग डिफिशियंसी आती है तो उसको डिसलेक्सिया कहते हैं। तो इसका जो ऑप्शन नंबर बी है वो करेक्ट हो जाएगा कि उसको अगर लिखने में प्रॉब्लम है, problem in writing, it is called dysgraphia. Okay, अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है it specifies the rules which govern the arrangement of words into phrases, clauses and sentences. ठीक है, देखिए एक रूल होता है, एक टर्म होता है, इन चारों ऑप्शंस में से ऐसा कौन सा टर्म है जिसमें कि फ्रेज भी आते हैं, क्लॉजेज भी आते हैं और सेंटेंसेस भी आते हैं। मतलब एक पूरा एक समझ लीजिए, एक पूरा उसमें फ्रेज आ रहा है, क्लॉज आ रहा है और सेंटेंस आ रहा है। एक ऐसा कोई पैराग्राफ या ऐसा कोई जो रूल ऑफ सेंटेंस है वो चीज़ क्या कहलाता है, तो वो चीज़ कहलाता है सिंटेक्स। ठीक है, वाक्य निर्माण टाइप में इसको हिंदी में कहेंगे। तो उसमें फ्रेजेस भी होते हैं, क्लॉजेज भी होते हैं और सेंटेंसेस भी होते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ इन्फॉर्मेशन आपको ध्यान में रखनी है कि सिंटेक्स में क्या-क्या तीन एलिमेंट्स होते हैं, फ्रेजेस, क्लॉजेज एंड सेंटेंसेस। अब नेक्स्ट हम देख लेते हैं, a teacher of class sixth has labelled the classroom objects such as blackboard, doors, window, fan, table, chair, etc. in different languages like Hindi, English, Urdu, Sanskrit, etc. Here the classroom as a whole. ठीक है, एक टीचर है क्लास सिक्स्थ की, तो वो देखिए जो ब्लैक बोर्ड है, डोर है, विंडो है, फ़ैन है, टेबल है, चेयर है, उसको अलग-अलग जो लैंग्वेजेस होते हैं जैसे कि हिंदी, इंग्लिश, उर्दू और संस्कृत, इसमें उन सभी को लेबल कर देती। लेबल करने का मतलब कि उस पर कुछ कागज़ पे लिख के अलग-अलग भाषा में चिपका देती। जैसे ब्लैक बोर्ड को इंग्लिश में तो ब्लैक बोर्ड ही कहते हैं, अगर ब्लैक, ब्लैक बोर्ड को श्यामपट्ट हिंदी में कहते हैं तो श्यामपट्ट लिख देती है। और अगर जैसे कि विंडो है मतलब खिड़की है, उसको खिड़की को संस्कृत में क्या कहते हैं तो वही चीज़ उस पर लिख के चिपका देती है। ठीक है, तो वो ऐसा अगर कर रही है क्लास में तो वो क्या चीज़ प्रमोट कर रही है, मतलब क्या चीज़ को बढ़ावा दे रही है। तो यहाँ पे देखिए मल्टीलिंगुअलिज्म को बढ़ावा दे रही है, मतलब कि बहुभाषिकता को। जैसे कि एक बच्चा और हिंदी या उसकी मदर टंग के अलावा और अन्य सभी भाषाओं से परिचित हो सके, इसलिए वो ऐसा कर रही है ताकि बच्चे को हिंदी, इंग्लिश, उर्दू और संस्कृत अन्य सभी भाषाओं की उसको जानकारी हो सके।
तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है it is a rich resource for promoting multilingualism. ठीक है, ये इसको किसको प्रमोट करता है? मल्टीलिंगुअलिज्म को प्रमोट करता है। क्यों? क्योंकि बच्चा इस तरीके से अन्य सभी भाषाओं के जो भी वर्ड्स हैं उनको एक्वायर कर लेगा और वो जान जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The assessment process not only assesses students' learning but also assesses teachers' teaching process. This statement is, मतलब ये कहना चाह रहा है कि क्या ये जो स्टेटमेंट लिखा है, कथन लिखा है, वो सही है या गलत है। तो पहले हम देखते हैं ये स्टेटमेंट कहना क्या चाह रहा है। तो ये कह रहा है कि जो असेसमेंट प्रोसेस होता है, मतलब कि जो बच्चों का चेक होता है कि मतलब बच्चा कैसी परफॉर्मेंस कर रहा है, मैडम या टीचर जो भी चेक करते हैं, तो ये क्या सिर्फ स्टूडेंट्स के लर्निंग प्रोसेस को चेक करता है या तो फिर टीचर की भी टीचिंग प्रोसेस चेक होती है इसमें। तो ऑब्वियस सी बात है कि दोनों का ही एक दूसरे से क्लोज रिलेशन होता है, एक टीचर और एक स्टूडेंट का दोनों का ही क्लोज रिलेशन होता है। अगर कोई टीचर बहुत अच्छे से पढ़ाता है किसी भी स्टूडेंट को तो उसको बहुत अच्छे से समझ में आ जाता है किसी भी स्टूडेंट को। तो एक तरीके से जो टीचर की टीचिंग स्टाइल है उसका भी असेसमेंट होता है, मतलब उसका भी परीक्षण होता है, और जो स्टूडेंट है उसका जो कैसा परफॉर्मेंस होता हो रहा है उसकी लर्निंग परफॉर्मेंस के भी चेकिंग हो जाती है इस तरीके से। तो ये फुल्ली राइट है। ठीक है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा कि ये पूर्णतया कथन ये सत्य है या सही है। नेक्स्ट हम देख लेते हैं the language which is learned from environment without any explicit teaching is. ठीक है, तो देखिए ऐसा कोई लैंग्वेज हम जो सीख लेते हैं बिना किसी एकेडमिक पढ़ाई के, मतलब बिना किसी स्कूल गए या बिना किसी टीचिंग के या किसी ने हमें बताया पढ़ाया नहीं, हम बस वो लैंग्वेज ऑटोमेटिकली सीख जाते हैं। ठीक है, तो ये कौन सी लैंग्वेज कहलाएगी? तो ये कहलाएगी आपकी फर्स्ट लैंग्वेज। कौन सी लैंग्वेज? फर्स्ट लैंग्वेज कहलाएगी। मतलब कि जो आपकी मदर टंग होती है, मातृभाषा, जो आप अपने घर में सीख जाते हैं। जैसे कहीं अगर विदेश में बच्चा है तो वो ऑटोमेटिक कैसे सीख जाता है, पूरी इंग्लिश उसको समझ में आ जाती है। ऐसा तो नहीं है कि उसको बचपन से ग्रामर के जो रूल्स वगैरह उसको रटवाए जाते हैं या समझाया जाता है, ऐसा तो कुछ नहीं है। जैसे हम ही लोग हैं, हम लोगों को हिंदी का भी कोई ऐसा तो नहीं है कि बचपन में मम्मी पापा लोग सिखाते थे, नहीं ना, हम लोग बस ऐसे ही विदाउट एनी एक्सप्लिसिट टीचिंग हम सीख जाते हैं। तो वो हमारी फर्स्ट लैंग्वेज होती है। और सेकेंड लैंग्वेज क्या होती है, जब हम किसी भी रूल्स या किसी भी रेगुलेशन में रह के स्कूल में जाके एकेडमिक पढ़ाई करते हैं तब हम सेकेंड लैंग्वेज सीखते हैं। जैसे हम लोग स्कूल में जाते हैं तो हमें इंग्लिश ग्रामर पढ़ाई जाती है ताकि हम क्या करें, इंग्लिश लैंग्वेज को भी सीख सकें और इंग्लिश लैंग्वेज को भी यूज़ कर सकें या बोल कर बोल सकें। तो वो हमारी सेकंड लैंग्वेज हो गई। और जो हम लोग बिना किसी एफर्ट के एफर्टलेसली हम लोग सीखते हैं, मतलब बिना किसी ग्रामर रूल्स के हम लोग सीख जाते हैं, तो वो फर्स्ट लैंग्वेज या मातृभाषा या मदर टंग कहलाती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, देखिए यहाँ पे नेक्स्ट है A teacher is facing the problem of students' poor spelling. She listed the probable cause for it and then decided to frame some steps to overcome it. This whole process is called. एक टीचर है वो फेस कर रही है प्रॉब्लम। कौन सी प्रॉब्लम? एक स्टूडेंट की प्रॉब्लम है कि वो स्पेलिंग को गलत तरीके से बोल पा रहा है, मतलब स्पेलिंग उसको अच्छे से याद नहीं हो पा रही है उस स्टूडेंट को, ठीक है। तो वो एक रिकॉर्ड बनाती है। She listed the probable cause for it and then decided to frame some steps. वो कुछ फिर स्टेप्स अपनाती कि कैसे हम इस बच्चे की जो पुअर स्पेलिंग की प्रॉब्लम है उसको हम क्या करें, दूर कर सके, ठीक है। तो वो इमीडिएट जो ओवरकम करने के लिए इससे कि बच्चा ऐसी गलतियां ना करे, तो वो अगर कोई प्लानिंग करती है या स्टेप फॉलो करती है तो वो क्या कहलाएगी, ये जो होल प्रोसेस है वो क्या कहलाएगी, तो इसका करेक्ट हो जाएगा option number C, action research. इसको कहते हैं क्रियात्मक अनुसंधान, ठीक है। क्रियात्मक अनुसंधान कोई भी टीचर या कोई भी पर्सन तब अपनाता है जब उसके सामने कोई प्रॉब्लम फेस करता है वो, और उसके बाद वो इमीडिएट एक्शन लेता है कि इससे ओवरकम कैसे हुआ जाए या ये प्रॉब्लम कैसे डायरेक्टली पूरे जड़ से बाय रूट उसको ख़त्म कर दिया जाए, इसको रिमूव कर दिया जाए इस प्रॉब्लम को। तो अगर वो टीचर डायरेक्ट कोई भी एक्शन लेती है या कोई भी स्टेप्स फॉलो करती है तो वो क्या कर रही है, एक्शन रिसर्च कर रही है, ठीक है। उसके पहले सबसे पहले प्रॉब्लम उसने देखी कि इस स्टूडेंट की प्रॉब्लम है, उसको उसने फेस करना सोचा कि इसको कैसे ओवरकम कर सकते हैं, तो उसने एक्शन रिसर्च किया उस पर, तो वो ताकि वो प्रॉब्लम उस बच्चे की ख़त्म हो जाए, ठीक है। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं। रीडिंग पिक्चर बुक मीन्स, मतलब जो पिक्चर बुक होते हैं, जैसे ऐसे बुक्स बहुत सारी होती हैं ना जिसमें अलग साइड में पिक्चर्स बने होते हैं, जैसे छोटे बच्चों के आमतौर पे ऐसी बुक्स देखने को मिलती हैं, तो ये क्या बच्चों में इन्हांस करती है, क्या बढ़ाती है, ऐसा करने से बच्चों में क्या होता है, तो ये होता है आपका, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए पहला देखते हैं क्या है, exposing learners to different styles of drawing. क्या वो बच्चों को ड्राइंग सिखाते हैं कि मतलब कलाकारी सीख लें बच्चे की, अच्छा फिगर है चलो इधर से देख के बच्चे ड्राइंग सीख लेंगे, तो ऐसा तो बात है नहीं, ठीक है। ड्राइंग की तो एक अलग बुक आती है बच्चों के लिए, तो ऐसे कोई इसी इंटेंशन से ड्राइंग वाली बुक मतलब पिक्चर बुक नहीं दी जाती है। सेकंड कह रहा है कि to help learners to understand and analyse the pictures. तो देखिए ये वाला आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। बच्चों के सामने जैसे अगर मान लो कोई भी चीज़ है, जैसे एक कप है और उसमें चाय है और यहाँ पे नीचे एक प्लेट है, तो उसको बता दिया गया कि ये होता है टी, ठीक है, ये चाय है, तो उसमें जब अगर वो फिगर में देख लेता है वो ना, तो उसको ईजिली याद हो जाता है, उसको अच्छे से वो एनालाइज कर लेता है, उसके माइंड में मैपिंग हो जाती है कि अच्छा ठीक है चाय है तो वो इस तरीके का दिखता है या कप है वो इस तरीके का दिखता है, ठीक है। तो इस तरीके से वो बच्चा क्या करता है, उसको किस चीज़ के ऐसा करने से क्या उसकी हेल्प होती है, तो ये एक हेल्प करता है learners to understand and analyse the pictures, ठीक है।
तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अब हम नेक्स्ट देख लेते हैं, सेकेंड लास्ट क्वेश्चन होगा ये आपका इस वीडियो का। Before starting a new chapter from a text book a teacher should at first focus on. अगर कोई टीचर एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रही है तो उसका फर्स्ट फोकस क्या होना चाहिए, ठीक है। तो पहला कह रहा है कि the background setting of a story, its history etcetera. क्या टीचर को पहले जो स्टोरी वो स्टार्ट कर रही है उसका बैकग्राउंड बताना चाहिए कि उसकी हिस्ट्री क्या थी, उसका इतिहास क्या था। सेकंड कह रहा है कि the work profile of the poet या राइटर, जो उसमें जो चैप्टर स्टार्ट कर रही है उसका जो राइटर या पोइट है उसके बारे में उसको बताना चाहिए, या वो क्या काम करता है, उसकी वर्क प्रोफाइल क्या है। थर्ड कह रहा है कि relating the story with the previous experience of learners. देखिए यहाँ पे ये एक पॉजिटिव टर्म आ गया, प्रीवियस एक्सपीरियंस ऑफ लर्नर्स। ये CTET में कुछ पॉजिटिव और नेगेटिव टैग वर्ड्स होते हैं, कीवर्ड्स होते हैं, उनको आप फॉलो करेंगे तो आप इजीली क्वेश्चंस के आंसर कर पाएंगे। तो ये आपका एक पॉजिटिव टर्म है कि अगर किसी बच्चे को पढ़ाई करवा रहे हैं या स्टोरी या चैप्टर बता रहे हैं, उसके पहले अगर आप उसकी जो प्रीवियस नॉलेज है या एक्सपीरियंस है उस पर बेस्ड उसको रिलेट कर पाएँ या कनेक्शन बना पाएँ, तो उससे जो बच्चा होता है वो उस चैप्टर को ईजिली समझ पाएगा, ठीक है। और टीचर को भी ये पता होगा कि हाँ मेरे क्लास में जो बच्चे हैं किस किस लेवल के हैं, उनका पूर्व ज्ञान कितना है, उनकी प्रीवियस नॉलेज के बेस पे कोई भी टीचर अगर चैप्टर शुरू करवाती है तो उसको वो ईजिली समझा समझा भी पाएगी सभी स्टूडेंट्स को, और सभी स्टूडेंट्स अच्छे से समझ भी पाएंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C, relating the story with the previous experience of learners. जो भी विद्यार्थियों की जो प्रीवियस पूर्व ज्ञान है या पूर्व अनुभव है उनसे रिलेट करके अगर बच्चों को चैप्टर्स पढ़वाएगी तो उसको ज़्यादा समझ में आएंगे बच्चों को, ठीक है। अब ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, क्या कह रहा है कि teacher asks learners to read aloud in the English class, this way of learning will. तो एक टीचर है वो बच्चों से कहती है कि जो इंग्लिश की क्लास में आप तेज़ तेज़ से बोल के पढ़िए, ठीक है, टू रीड अलाउड, तेज़ से बोल कर पढ़िए। तो this way of reading will, ऐसा जो रीडिंग का तरीका है, ऐसा पढ़ने का तरीका है, वो किस चीज़ में हेल्प करेगा या ये क्या करेगा। फर्स्ट ऑप्शन कह रहा है कि enable learners to develop reading skill with understanding. वो जो लर्नर्स हैं मतलब विद्यार्थी हैं उनमें डेवलप करेगा रीडिंग स्किल विथ अंडरस्टैंडिंग, मतलब समझदारी के साथ, जैसे उनको समझ पैदा होगी कॉन्सेप्ट्स की। सेकंड कह रहा है कि enable learners to read with correct pronunciation using the pronunciation marks. देखिए यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर बी है वो सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए अगर वो तेज़ तेज़ बुलवा कर पढ़ा रही है बच्चों से तो वो बेसिकली क्या करवाना चाह रही है ताकि उनकी उच्चारण की जो शक्ति है वो सही हो जाए, उनका जो प्रोनाउंसिएशन स्पीड है या उनका जो बोलने का तरीका है। अगर आप किसी भी टेक्स्ट को मन में पढ़ेंगे और अगर आप उसको अलाउड पढ़ेंगे तो आपको ज़रूर ये चीज़ समझ में आएगी।
कि इससे आपकी जो उच्चारण शक्ति है वो कैसे मजबूत हो रही है। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ताकि देखिए अगर हमें अपनी उच्चारण शक्ति मतलब सही करनी है, अगर हमें किसी भी वर्ड को बोलने में प्रॉब्लम आ रही है तो मैडम क्या कहती है, बोलती है ना कि इसको चलो दस बार बोलो या पाँच बार बोलो ताकि आपकी जो प्रोनाउंसिएशन जो स्किल है वो इम्प्रूव हो पाए। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि अगर वो अलाउडली पढ़ा रही है, मतलब कि बच्चों को बोल रही है कि तुम ज़ोर ज़ोर से इंग्लिश के क्लास में इंग्लिश का जो पैराग्राफ है या टेक्स्ट बुक है उसको ज़ोर से चिल्ला चिल्ला के पढ़ो, मतलब ऐसा नहीं कि लोगों के कान के पर्दे फट जाएं, मतलब ऐसा जो रीड अलाउड करवा रही है तो वो इनेबल कर रही है लर्नर्स को, मतलब बच्चों को to read with correct pronunciation, मतलब ताकि वो सुन भी पाएगी कि बच्चे कैसा उच्चारण कर रहे हैं, using the pronunciation marks. Pronunciation marks बहुत स्पेशल, मतलब कि बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्योंकि कहीं पे भी अगर ये पूर्ण विराम लगा है या कहीं पे भी डॉट लगा है तो इसका मतलब होता है कि वहाँ पे रुक जाना है। तो मैडम उसको बताएंगी भी कि अगर कहीं कॉमा लगा है तो अल्प विराम मतलब थोड़ी टाइम के लिए वहाँ पे रुकना है, कहीं फुल स्टॉप लगा है तो वहाँ पे पूर्ण तरीके से रुकना है, कहीं अगर ये एक्सक्लेमेटरी जो निशान है मतलब कि विस्मय बोधक निशान है तो वहाँ पे आपको आश्चर्य का भाव प्रकट करना है। तो इस तरीके से मैडम बच्चों को सिखाती है ताकि बच्चों का जो प्रोनाउंसिएशन स्किल है वो इम्प्रूव हो जाए। ठीक है, तो thank you so much for watching this. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, और इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिएगा अपने उन फ्रेंड्स के साथ जो भी CTET का अगला एग्ज़ाम, जो अपकमिंग एग्ज़ाम है ऑनलाइन वाला, वो देने जा रहे हैं। ठीक है।